Good morning everyone and most welcome to join this session. Daily dollar dose में आपका स्वागत है। आज देखेंगे हम टॉप ट्वेंटी टॉपिक्स जो करंट ओरिएंटेड होगा। इसमें टेन टॉपिक्स का अप्रोच एक्सप्लेनेशन में होगा, यानी कि एक व्याख्या सहित होगा, और उसके बाद उसी से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन करेंगे जिससे ये पता चलेगा कितना अटेंटिव आप रहे सेशन के दौरान। उसके बाद जो आजकल न्यूज में है, जैसे आज कल परसों तरसों है ना, जो न्यूज में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहे हैं उनसे रिलेटेड कुछ एमसीक्यू सेट किए गए हैं जिनको आप जवाब देंगे। आपसे नहीं बनेगा तो मैं अब रिप्लाई करूंगा, ठीक है। तो सेशन का अप्रोच यही रहने वाला है जिससे आपका रिवीजन भी होता रहे और आप अपडेटेड भी रहें और आपकी प्रैक्टिस भी चलती रहे। चलिए देखते हैं आज के टॉपिक्स। फर्स्ट टॉपिक क्या है? रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस, ठीक है। तो यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, देखिए पीड़ितों के लिए कैसे युद्ध से, रासायनिक युद्ध से, ठीक है। और सभी पीड़ितों के लिए जो स्मरण दिवस का डिक्लेरेशन है किस डेट को हुआ है, मतलब किस डेट को मनाया जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। दूसरा क्वेश्चन, किसने डिक्लेयर किया था, जैसे जो डेट है उसको डिक्लेयर किसने किया था, दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा। और उसके हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखेंगे आज के इससे इंपॉर्टेंट जुड़े हुए टॉपिक्स। देखिए, इसको हर साल 30 नवंबर को रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों को याद करने के लिए स्मरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस डेट को? 30 नवंबर को। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसको 2015 में 30 नवंबर के डेट को अपनाया गया, इसको स्मरण दिवस के रूप में मनाने के लिए। इसके पहले की अगर बात करें, ठीक है, तो इसको 29 अप्रैल को इसी डेट को मनाया जाता था, लेकिन 29 अप्रैल को क्या हुआ, ओपीसीडब्ल्यू दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। इसलिए इस डेट को 29 अप्रैल को हम 30 नवंबर को शिफ्ट कर दिए। अगर आपसे क्वेश्चन बनता है कि 29 अप्रैल को जब रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस मनाया जा रहा था तो कब से, तो वो होगा आपका 29 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे से, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसको 11 नवंबर 2004 में संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्यों ने क्या किया था, इस दिवस को ऑफिशियली यानी कि आधिकारिक तौर पर मनाया था या फिर मान्यता इसको दिया था कि जो 30 नवंबर होगा इसको रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है। तो यही अप्रोच रहेगा कि जो भी टॉपिक्स होंगे उन्हें हम पहले क्वेश्चन में फ्रेम करेंगे, लेकिन लास्ट में जो क्वेश्चन होंगे वो जस्ट लाइक एग्जाम के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक यहीं पे कंप्लीट होता है, आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। यानी कि 11 नवंबर 2004 को सभी संयुक्त राष्ट्र के जो यूएन के मेंबर हैं, ठीक है, वो क्या किए थे, इसको आधिकारिक तौर पर मान्यता दिए थे। किसको?
30 नवंबर को क्या करने के लिए? रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस मनाने के लिए, ठीक है। ये टॉपिक यहीं पे कंप्लीट होता है। देखिए आपको सेशन अगर पसंद आता है ना तो एटलीस्ट आप लाइक कर दिया कीजिए, ठीक है। वो तो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करेंगे, है ना, तो लाइक तो डेफिनेटली कर दिया कीजिए और फीडबैक डाल दिया कीजिए अगर आपको पसंद आता है तो, नहीं भी आता है तो डिसलाइक कर दीजिए। अगला टॉपिक देखिए क्या है, प्रीति सूदन करके एक मतलब महिला हैं जो uppsc की सदस्य बनी है और इनकी विशेषता है तभी ये न्यूज़ में है, ठीक है। तो इनकी विशेषता क्या है, प्रीति सूदन जी पहले क्या कर चुकी हैं, पूर्व स्वास्थ्य सचिव के पद पर ये कार्य कर चुकी हैं, ठीक है। प्रीति सूदन जी जो पूर्व स्वास्थ्य चिकित्सा मतलब स्वास्थ्य चिकित्सा विभाग होता है उसमें सचिव के पद पे कार्य कर चुकी हैं, ठीक है। और दिल्ली के संघ लोक सेवा आयोग के कार्यालय और गोपनीयता की इन्होंने शपथ ली, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो अगर क्वेश्चन बने प्रीति सूदन जी इसके पहले जब uppsc की मेंबर नहीं बनी थी तो उसके पहले क्या कर रही थी, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये उन्नीस सौ तिरासी में आंध्र प्रदेश कैडर से सेवानिवृत्त एक आईएएस अधिकारी हैं, ठीक है। क्या है? एक आईएएस अधिकारी, ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए uppsc सामने आया तो uppsc के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। uppsc हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा डिटेल चला जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स अगर देखेंगे uppsc से रिलेटेड तो कहाँ से कहाँ तक हैं, 315 से लेके 323 ए तक, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स हैं और उनके प्रोविजंस हैं 315 से लेके 323 ए तक दिए गए हैं, ठीक है। देखिए uppsc आया तो वर्तमान में मनोज सैनी जी क्या हैं, इसके चेयरमैन हैं, ठीक है। क्या नाम है उनका? मनोज सैनी, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन अगर आपसे बने तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और देखिए मनोज सैनी जी को अपॉइंट कौन करता है, तो प्रेसिडेंट, ये भी आपको पता होना चाहिए। जो uppsc के चेयरमैन होते हैं उनको अपॉइंट करने का काम कौन करता है, राष्ट्रपति, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं आज का। मंकी मीजल्स का नाम बदलकर एम मीजल्स किया गया, ठीक है। मंकी मीजल्स का नाम बदल के एम मीजल किया गया, इसलिए ये न्यूज में है, ठीक है। तो इसको मतलब बदलने वाला ऑर्गेनाइजेशन क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो कौन है वो? डब्ल्यू एच ओ, क्या नाम है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है। तो इसका नाम पहले क्या था? मंकी मीजल्स, अब इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया, यम मीजल्स, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए करने वाला संस्था कौन है, डब्ल्यू एच ओ। देखिए यहाँ पे क्या है, मंकी मीजल्स एक क्या है, वायरल डिजीज है, जिसे पहली बार 1970 में कांगो में देखा गया था। कांगो कहाँ, किस कॉन्टिनेंट की कंट्री है? अगर बात कहीं क्वेश्चन बने कि कांगो किस महाद्वीप की एक कंट्री है, ठीक है, तो ये है अफ्रीका कॉन्टिनेंट, ठीक है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट की एक कंट्री है कांगो।
ये वायरल जानवरों से मनुष्यों में फैलता है। देखिए जो बीमारी, ठीक है, जानवरों से मनुष्यों में फैलती हैं उनको एक स्पेशली नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन बनेगा कि मंकी मीजल्स या एम मीजल्स किस टाइप का बीमारी है, तो ऑप्शन में दे देगा जूनोटिक, नॉन जूनोटिक, है ना। ऐसे कुछ ऑप्शन रहेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि जो मंकी मीजल्स है ये जूनोटिक डिजीज़ है, ठीक है। क्या है? जूनोटिक डिजीज़। जूनोटिक डिजीज़ का मतलब क्या? जो बीमारी जानवरों से मनुष्य में फैलती है, ठीक है। और कोरोना अगर देखा जाए तो ये जूनोटिक डिजीज़ नहीं है, क्योंकि इसमें वायरस जानवरों से मनुष्य में नहीं फैलता है, ठीक है। और भी बहुत सारी बीमारियाँ हैं जो जूनोटिक हैं, बहुत सारी बीमारियाँ जो नॉन जूनोटिक हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो 1970 भी आपको पता होना चाहिए, मंकी मीजल्स को खोजा गया था कब? 1970 में। कहाँ पे? कोंगो में। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। राष्ट्रपति जो हैं वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने क्या किया है? हरियाणा में विभिन्न परियो मतलब यहाँ पे बहुत सारी परियोजनाएँ इन्होंने स्टार्ट करी हैं। कहाँ पे? हरियाणा में। तो उससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स हैं, पॉइंट्स हैं, उन्हें देखेंगे, ठीक है। और प्रेसिडेंट के पोस्ट को भी देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के पर्सपेक्टिव में, है ना। यानी कि उसको राजनीति के दृष्टिकोण से प्रेसिडेंट के पोस्ट को भी थोड़ा सा देखेंगे, जिससे आपका क्या हो, दिमाग लाइटन हो। तो देखिए, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हरियाणा के कुरुक्षेत्र में 29 नवंबर 2022 को जो अंतर्राष्ट्रीय गीता संगोष्ठी मतलब हो रही थी उसमें भाग लिया इन्होंने। सबसे बड़ी बात, तो अगर क्वेश्चन बने कि हाल फिलहाल में जो गीता संगोष्ठी हो रही थी कहाँ पे, अंतर्राष्ट्रीय गीता संगोष्ठी कहाँ पे हो रही थी? हरियाणा में। तो इसमें किसने पार्टिसिपेट किया? तो president, prime minister, blah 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 ऐसे आएगा ऑप्शन। तो आपको पता होना चाहिए क्या राष्ट्रपति ने किया था, जिनका नाम है द्रौपदी मुर्मू, जो एक ट्राइब कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, ठीक है। चलिए दूसरा देखिए फैक्ट क्या है, राष्ट्रपति द्वारा मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सर्व एक सर्वेक्षण क्या है योजना का शुभारंभ किया, ठीक है। राष्ट्रपति ने मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सर्वेक्षण योजना का शुभारंभ किया, कहाँ पे? हरियाणा में, ठीक है। मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सर्वेक्षण योजना। इसी के साथ वर्चुअल मोड में उन्होंने क्या किया, सिरसा में एक मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की आधारशिला भी रखी। कहाँ पे? लोकेशन पता होना चाहिए कहाँ पे, सिरसा में, ठीक है। कहाँ पे? हरियाणा के सिरसा में एक मेडिकल कॉलेज और एक हॉस्पिटल की आधारशिला भी रखी, ठीक है। उसके बाद क्या है, मुख्यमंत्री सर्वेक्षण योजना के माध्यम से क्या किया जाएगा, प्रत्येक नागरिक का स्वास्थ्य जांच एवं विभिन्न प्रकार की जांच सरकार द्वारा मुफ्त में की जाएगी, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट था कि जो मुख्यमंत्री सर्वेक्षण योजना है किस बात से संबंध रखता है, प्रेसिडेंट ने आखिर ये इसका इनाग्रेशन किया है 29 नवंबर 2022 को, है ना। तो ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि क्या है क्या नहीं है, तो हमने देख लिया क्या है क्या नहीं है।
तो ऐसे ही क्वेश्चन के फॉर्म में हम टॉपिक्स को समझ के करेंगे तो क्या है ना कि क्वेश्चन बनेगा तो हम इजीली कर लेंगे, ठीक है। तो 29 नवंबर 2022 आपको याद होना चाहिए, ठीक है, कि इस डेट को राष्ट्रपति मुर्मू जी ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। और क्या, राष्ट्रपति द्वारा मुख्यमंत्री सर्वेक्षण स्वास्थ्य संरक्षण योजना का भी शुभारंभ किया गया, जिसका उद्देश्य क्या है, नागरिक का स्वास्थ्य जांच एवं विभिन्न प्रकार की जांच सरकार द्वारा क्या की जाएगी, मुफ्त में, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं यानी कि प्रेसिडेंट का पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशन में देखें तो किस आर्टिकल के अंतर्गत डिफाइन है, है ना। तो आर्टिकल 52 के अंतर्गत कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है। तो मतलब ये भी पता होना चाहिए प्रेसिडेंट का जो एग्जीक्यूटिव पावर होता है वो 53 में आता है आर्टिकल, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, तो दोनों चीज़ें याद होनी चाहिए। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं इम्पोर्टेंट है, लेकिन ठीक है ये दोनों मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो देख लिया हमने इस टॉपिक को भी, कहीं ना कहीं ये टॉपिक कंप्लीट होता है। देखते हैं अगला टॉपिक। देखिए अगला टॉपिक क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी 40 वर्षों बाद फूटा, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी का नाम क्या है, मौना लोआ, ठीक है। और ये हवाई आइलैंड पे है, ठीक है। मौना लोआ कहाँ पे है, हवाई पे। और 27 नवंबर 2022 को ये क्या हुआ, ब्लास्ट हुआ, ठीक है। कितने वर्ष बाद, 40 वर्ष बाद, ठीक है। और ये ज्वालामुखी 40 साल में पहली बार फूटा। मौना लोआ आखिरी बार मार्च उन्नीस सौ चौरासी में फूटा था, ठीक है। कब, क्वेश्चन बनेगा कि मार्च उन्नीस सौ चौरासी, ठीक है। तो ये भी पता होना चाहिए था कि लास्ट टाइम कब फूटा था, उन्नीस सौ चौरासी में मार्च में, और अभी हाल फिलहाल में फूटा है, 40 साल में एक बार। अगला टॉपिक देखते हैं, एम्स डाटा रिस्टोर करके एक क्या है, प्रबंधन है, तो उसको देखते हैं। देखिए 23 नवंबर 2022 को क्या किया गया, एम्स के पूरे सर्वर का डाटा हैक कर लिया गया था। किस डेट को, 23 नवंबर को। उससे क्या हुआ, मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार 200 करोड़ की फिरौती इसमें मांगी गई थी, ठीक है, हैकर्स के द्वारा। कितनी, 200 करोड़ की, ठीक है। और क्या है इसमें, 29 नवंबर 2022 की शाम को केंद्रीय गृह मंत्रालय में गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में एक अहम बैठक भी हुई थी, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, पता होना चाहिए कि जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं वो क्या किए थे, अमित शाह, वो उनकी अध्यक्षता में एक अहम बैठक भी हुई थी। क्या हुआ, कैसे हुआ, सारी चीज़ें, है ना। और जो एम्स का डाटा रिस्टोर है वो खतरे में है, तो 200 करोड़ की जो फिरौती वाली बात है उस पर भी चर्चा हुई, ठीक है।
उसके बाद क्या है, मंगलवार को देर रात मतलब क्या हुआ, एम्स की तरह से क्या है, एक जानकारी के अनुसार डाटा को सर्वर पर रिस्टोर कर लिया गया है। हालाँकि एम्स का कहना है कि अभी सिस्टम पर कम काम करने में कुछ और समय लगेगा, ठीक है। तो ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगला टॉपिक देखिए, डॉक्टर आपके द्वार। डॉक्टर आपके द्वार एक क्या है, स्कीम है। इसमें क्या है, इसमें इस परियोजना के तहत क्या है, दस मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन सदर का किया जाएगा, अस्पताल मतलब स्टार्ट किया जाएगा। आरा कहाँ पे, आरा के भोजपुर जिला में, ठीक है। कौन सा, डॉक्टर आपके द्वार, ओके। तो डॉक्टर आपके द्वारा द्वार परियोजना के तहत दस मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन सदर अस्पताल आरा भोजपुर जिला बिहार में किया गया। इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय ऊर्जा मंत्री, देखिए ये इंपॉर्टेंट है, किस मंत्रालय ने इसका उद्घाटन किया, तो केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह द्वारा किया गया, ठीक है। इस परियोजना की कुल लागत बारह दशमलव छः आठ करोड़ बताई जा रही है, ठीक है। जो परियोजना है उसकी मतलब कुल लागत करीब बारह दशमलव छः आठ करोड़ बताई जा रही है। इन दस मोबाइल क्लिनिकों में तीन क्लिनिक विशेष रूप से महिलाओं के लिए बने हैं। उसके बाद क्या है, इस योजना के माध्यम से जितने भी लोग स्वास्थ्य स्वास्थ्य से वंचित हैं उन सभी के घर घर जाकर उन्हें स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान की जाएँगी, ठीक है। तो ये रहा डाटा आपके द्वार, डॉक्टर आपके द्वार के रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, जितने भी लोग स्वास्थ्य और सेवाओं से वंचित हैं उन सभी के घर जा घर जाकर उन्हें क्या करना होगा, स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान करनी होंगी, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। आई थिंक ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है यहीं पे, है ना, कि मतलब जो भी वंचित लोग होंगे, ठीक है, स्वास्थ्य सेवाओं से, उन सभी के घर घर जाकर क्या करेगा, ये स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान करेगा। देखते हैं टाइम कितना हुआ, it's about fourteen minute, okay. Sriharikota में निजी रॉकेट पैड का उद्घाटन हुआ है, तो उसके विषय में जान लेते हैं, है ना। ये न्यूज़ में आजकल चल रहा है। तो श्रीहरिकोटा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी कंपनी, क्या नाम है उसका, अग्निकुल कास्मास, क्या नाम है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी कंपनी का नाम क्या है, जो प्राइवेट सेक्टर में श्रीहरिकोटा में क्या हुआ उसका इनॉग्रेशन, उसका नाम है एग्रीकुल कास्मास, है ना। तो इसके अंतर्गत निजी लॉन्च का मतलब पैड का भी उद्घाटन किया गया है और इस लॉन्च पैड का उद्घाटन इसरो के अध्यक्ष सोमनाथ द्वारा किया गया है, ठीक है।
तो इसरो के अध्यक्ष कौन है अभी? सोमनाथ, ठीक है। अगला टॉपिक देखिए, वैश्विक प्रौद्योगिकी का सातवां एडिशन, जो क्या है, यूनिवर्सल क्या है, टेक्नोलॉजी, उससे रिलेटेड सातवां एडिशन जो आया है उससे रिलेटेड बात हो रही है। तो 29 नवंबर 2022 को वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के सातवें संस्करण का आयोजन किया गया है, ठीक है। वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के सातवें संस्करण का आयोजन किया गया है। ये सम्मेलन 29 नवंबर से 1 दिसंबर तक चलेंगे, ठीक है। 29 नवंबर से 1 दिसंबर तक चलेंगे। कौन से वैश्विक प्रौद्योगिकी का सातवां जो एडिशन है 29 नवंबर 2022 को जिसको स्टार्ट किया गया है सातवें संस्करण के रूप में, तो ये संस्करण 29 नवंबर 2022 से लेकर 1 दिसंबर 2022 तक चलेगा, ठीक है। आपको बता दें कि इस सम्मेलन की मेजबानी भारत के विदेश मंत्रालय द्वारा की जाएगी, ठीक है। इसकी मेजबानी भारत के विदेश मंत्रालय द्वारा की जाएगी। वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन में अमेरिका, यूरोपीय संघ, Japan, Brazil, Nigeria, Bhutan, Singapore और अन्य कई देशों के अधिकारी भी इसमें शामिल होने वाले हैं, ठीक है। इस साल आयोजित होने वाली शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? प्रौद्योगिकी की भू राजनीति, बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रौद्योगिकी की भू राजनीति, जिसको इंग्लिश में हम क्या करें, क्या कहेंगे? जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक देखिए क्या है, ई गवर्नेंस पर जो पच्चीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ उससे रिलेटेड बात है, छोटा सा है। कहाँ पे हुआ है? जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने 27 नवंबर 2022 को क्या किया, श्री माता वैष्णो देवी विश्वविद्यालय में ई गवर्नेंस पर पच्चीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन के समापन सत्र को संबोधित किया, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने 27 नवंबर को क्या किया, देखिए पढ़िए ध्यान से। बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। आज़ादी के अमृत महोत्सव पर एक दिवसीय एकीकृत संचार और आउटरीच कार्यक्रम जो स्टार्ट किया गया उससे रिलेटेड, ठीक है। तो 28 नवंबर 2022 को इम्फाल में आज़ादी का अमृत महोत्सव पर एक दिवसीय एकीकृत संचार और आउटरीच कार्यक्रम आयोजित किया गया, ठीक है। उसके बाद क्या है, कार्यक्रम केंद्रीय संचार ब्यूरो क्षेत्रीय कार्यालय इम्फाल द्वारा आयोजित किया गया था।
सबसे बड़ी बात क्या है, यह दस दिवसीय एकीकृत संचार और आउटरीच कार्यक्रम का एक हिस्सा है, ठीक है। चलिए ऐसे ही पेज पे थोड़ा सा टाइम देंगे तो लंबे समय तक दिमाग में रुकेगा। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक समाचारों में क्यों है, क्यों? 28 नवंबर 2022 को तीन सहकारी बैंकों पर इसने जुर्माना लगाया, इसलिए न्यूज में है, ठीक है। केंद्रीय बैंक ने पारसी सहकारी बैंक, इंडियन कर्मेटाइल मर्चेंटाइल सहकारी बैंक लखनऊ और भारत सहकारी बैंक और मुंबई पर जुर्माना लगाया, ठीक है। तो केंद्रीय बैंक ने क्या किया, पारसी सहकारी बैंक, इंडियन मार्केट इंडियन मर्केंटाइल सहकारी बैंक लखनऊ और भारत सहकारी बैंक मुंबई पर जुर्माना टैक्स, ठीक है, या फिर जुर्माना लगाया जाएगा। तो आई थिंक आज के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे वो कंप्लीट होते हैं। हम देखेंगे इनसे रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यू। तो ध्यान से पढ़िए। 29 नवंबर 2022 को वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के सातवें संस्करण का आयोजन किया गया है। यह सम्मेलन 29 नवंबर से शुरू होकर 1 दिसंबर तक चलेगा। इसका थीम क्या है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बहुत ईजी था, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था। बताइए, इस साल आयोजित होने वाली शिखर सम्मेलन की थीम जो है वो क्या है? प्रौद्योगिकी भू राजनीति तय की, की गई है, यानी कि क्या, प्रौद्योगिकी की भू राजनीति। और उसके बाद दूसरा क्या है, औद्योगिकी की भू राजनीति। तीसरा क्या है, प्रौद्योगिकी दक्षता। चौथा क्या है, प्रौद्योगिकी की उन्नति, ठीक है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इसमें किसकी बात की गई है, प्रौद्योगिकी की भू राजनीति, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़िए। डॉक्टर आपके द्वार परियोजना की जो बात है उसमें 10 मोबाइल हेल्थ एंड क्लिनिक उद्घाटन सदर अस्पताल आरा भोजपुर जिला और बिहार में किया गया है, ठीक है। अब उससे रिलेटेड आपको पॉइंट्स चूज करने हैं। ये है, इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय शिक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह द्वारा किया जाएगा। इस परिणाम का उद्घाटन केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह द्वारा किया गया, सबसे बड़ी बात है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या क्या ऑप्शन है। पर इस परियोजना का जो डॉक्टर आपके द्वार परियोजना है, इसके अंतर्गत 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन सदर अस्पताल आरा भोजपुर जिला में किया गया। इसके अंतर्गत जो ऑप्शन है वो देखिए, इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा किया गया, पहली बात, ठीक है।
दूसरी बात क्या है, इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय ऊर्जा मंत्री और आर के सिंह द्वारा किया गया। तीसरा क्या है, इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा किया गया। ओके, तो देखिए क्या है, क्या क्वेश्चन है। और उसके बाद क्या है, इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय जल मंत्री श्री गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा किया गया। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह द्वारा किया गया। ठीक है, अभी हमने देखा था थोड़ी देर पहले। दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी है, बताइए, ये भी देखा था हमने। मोना लोआ, बैरन, इटाना, नारकोंडम। तो इसका सही जवाब क्या है? मोना लोआ। कहाँ पे है बताइए? हवाई आइलैंड पर। ठीक है, ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। अब हम देखेंगे क्या इससे ही जुड़े कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं उसी से जुड़े, उसी सेशन से जुड़े कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने। किस देश के द्वारा जेट फाइटर को 11 और 113 किलोमीटर प्रति आवर की गति से उड़-, उड़ान भरने वाले हाइपरसोनिक इंजन का निर्माण कर लिया? बताइए किस देश के द्वारा, बताइए। इसका सही जवाब है चाइना के द्वारा। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि जेट फाइटर 113 किलोमीटर पर आवर की गति से उड़ान भरने वाला हाइपरसोनिक इंजन का निर्माण चाइना ने कर लिया है। ठीक है, तो उत्तर चाइना सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, चीन द्वारा बनाए गए हाइपरसोनिक इंजन का नाम क्या है? ठीक है, तो क्या नाम है इसका? नाम है केरोसिन बेस्ड डेटोनेशन इंजन। क्या नाम है? केरोसिन। ठीक है, क्या होता है? केरोसिन होता है ना, जो हम मिट्टी का तेल यूज़ करते हैं, बेस्ड डेटोनेशन इंजन। ठीक है, यानी कि ये मिट्टी के तेल से चलेगी इसके इंजन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, विज्ञान द्वारा कितने करोड़ वर्ष के एक फंगस प्रजाति की खोज की गई है जिसका नाम पृथ्वी का जीव रखा गया है? अर्थ टंग फंगी। इसका खोज 30 करोड़ वर्ष, मतलब ये पुराना माना जा रहा है। ठीक है, 30 करोड़ वर्ष एक फंगस। ठीक है, और इसको पृथ्वी का जीव माना जा रहा है, अर्थ टंग फंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश के हवाई द्वीप पर विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी फट गया है, उसका नाम क्या है? तो अभी हमने देखा था, इस क्वेश्चन का जवाब आपको पता होना चाहिए। जो मैनुआ लोआ ज्वालामुखी अमेरिका में विश्व का क्या है सबसे बड़ा ज्वालामुखी है, जो दुनिया के सबसे लंबे समय से शांत, यानी कि 40 साल से शांत था, अभी फटा है, है ना। और क्या है, 28 नवंबर 2022 की रात में फट गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस इंडियन कंपनी ने अपना पहला बोइंग सात सौ सतहत्तर से दो सौ एल आर विमान प्राप्त किया है? बताइए। इसका सही जवाब क्या है? एयर इंडिया ने। एयर इंडिया ने क्या किया है? अपना पहला बोइंग सात सौ सतहत्तर से टू हंड्रेड यानी कि seven hundred seventy seven to two hundred L R विमान प्राप्त किया है। कहाँ से? एयर इंडिया ने। कहाँ से बताइएगा, ये कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कहाँ से। गोवा के तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस अभिनेता को हिंदी सिनेमा का परंपरा तोड़ने व गेम चेंजर अभिनेता होने का अवार्ड दिया गया है? बताइए। इसका सही जवाब है अभिनेता आयुष्मान को। ठीक है, किसको? अभिनेता आयुष्मान को। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, किसके द्वारा त्रिपुरा फिल्म एवं टेलीविजन इंस्टीट्यूट का उद्घाटन किया गया है? इसका सही जवाब क्या है? मुख्यमंत्री माणिक साहा के द्वारा क्या किया गया है? त्रिपुरा फिल्म एवं टेलीविजन इंस्टीट्यूट का उद्घाटन किया गया है। किसके द्वारा? मुख्यमंत्री माणिक साहा। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री के द्वारा Satyajit Ray film and television institute के तहत ही उद्घाटन किया गया। ठीक है, तो ठीक है, मुख्यमंत्री माणिक साहा जी की बातें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत की गई है? तो इसका जवाब क्या है? ठीक है, तो बिहार है। थोड़ा सा जान लीजिए, बिहार में गंगा जल योजना का उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार के गया से लेकर सर्वप्रथम इसके लिए तो देखिए इसका मतलब जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है देखते रहिए। बिहार में गंगा जल योजना का उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार के गया से किया गया। सर्वप्रथम इसके लिए पाँच पॉइंट बनाए गए। पाँच पॉइंट डिस्कस कीजिएगा आप। किस देश के एयरलाइंस ने टाटा समूह के स्वामित्व वाली एयर इंडिया समूह में विलय करने की घोषणा की? तो इसका सही जवाब है सिंगापुर एयरलाइंस ने क्या किया, इस विलय में इक्यावन प्रतिशत की हिस्सेदारी टाटा की होगी, जबकि उनचास प्रतिशत सिंगापुर एयरलाइंस का होगा, जबकि दो हज़ार अंठावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए का दो हज़ार अंठावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए का क्या है इसमें? निवेश है। कौन करेगा? सिंगापुर एयरलाइंस, ठीक है, किसमें? एयर इंडिया में, है ना। तो ये डिक्लेयर किया है। चलिए आज से मतलब अभी जो सेशन हुए हैं उससे फिर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताना है। आपको बताना है कि निम्न में से किस भाषा के लेखक इमायम को कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? किनको? इमायम को। किस रचना के लिए? कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार। तो इसका सही जवाब क्या है? तमिलना, ठीक है, तो इसका सही जवाब है तमिल। तो तमिल भारत के लेखक इमायम को हाल ही में कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए तमिल कबू वी अन्नामलाई उर्फ इमायम को कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है, ठीक है। पुरस्कार में पाँच लाख रुपए का नोट, नगद पुरस्कार, एक रजत पदक और क्या है, एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पिछले कितने वर्षों में भारत के दुग्ध उत्पादन में तिरासी मैट्रिक टन की भारी वृद्धि दर्ज की गई है? बताइए। इसका सही जवाब है आठ वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक पिछले आठ वर्षों में भारत के दुग्ध उत्पादन में तिरासी मैट्रिक टन की भारी वृद्धि दर्ज की गई है। और क्या हुआ है? भारत दूध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है और वैश्विक उत्पादन में तेईस परसेंट का योगदान देता है। दुग्ध उत्पादक में उत्तर प्रदेश ने क्या किया है? पहला स्थान और राजस्थान ने दूसरा स्थान हासिल किया है, ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसने लैंगिक हिंसा के खिलाफ महिलाओं और लड़कियों को जागरूक करने के लिए नई चेतना अभियान शुरू किया है? इसका सही जवाब क्या है? केंद्र सरकार ने, ठीक है। तो केंद्र सरकार ने क्या किया है? हाल ही में लैंगिक हिंसा के खिलाफ महिलाओं और लड़कियों को जागरूक करने के लिए नई चेतना करके क्या चलाया है? एक अभियान, ठीक है। और इसके तहत महिलाओं को हिंसा के खिलाफ उपलब्ध कानूनी और अन्य उपायों के बारे में जानकारी दी जाएगी, यानी कि जागरूकता से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से किस आयोग के अध्यक्ष मनोज कुमार ने नैनीताल में महत्वाकांक्षी पुनर्वास परियोजना का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब क्या है? शिक्षा आयोग, विज्ञान आयोग, योजना आयोग और क्या है, खादी और ग्रामोद्योग, ठीक है। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि खादी और ग्रामोद्योग योजना जो है वो मनोज कुमार जी के द्वारा रन की जाएगी। हाल ही में उत्तराखंड के नैनीताल में इन्होंने महत्वाकांक्षी पुनर्वास परियोजना का उद्घाटन किया है। उन्होंने चौसला गांव में ग्रामीण हितग्राहियों को 330 मधुमक्खी बक्सों, मक्खियों और फिर क्या है, कॉलोनियों और टूलकिट क्या करेंगे, टूलकिट के साथ साथ शहद निकालने वालों का वितरण भी किया, ठीक है। <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, बस केवल सिंपल दिख रहा है, है ना। तो एक बार रुक के पढ़ लीजिएगा। देखिए यहीं पे सेशन कंप्लीट होता है। सेशन देखिए लंबा हुआ तो सॉरी, अगर सेशन पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, टेक केयर, राधे राधे।